नमस्कार दोस्तों, तो फिलाल हमारे पास एक गमला है, यानि टब है और टब में एक कच्छुआ है, तो चली आज हम आपको कच्छुए के बारे में कुछ बताएंगे, कुछ जनकारियां आपको देंगे, तो कच्छुए के बारे में बताते हैं आपको, तो चली थोड़ा ध कावच बहुत मजबूत होता है और उसे सिकारी जानवरों से सुरच्छा परदान करता है तो कशुआ के चार पर होते हैं और धीमी चाल से चलने वाला जानवर है तो कुछ कशुआ के दात नहीं होते हैं ओभी कावत है कि धरती पर 318 परजातियां कि कशुआ होते हैं तो 23 मय को हर सल मनाय जाता है और सोवियस संग ने चांद के पास यान भेजा था जिसमें कच्छुओं को बिठाया था तो हॉलिवड मूबी जुरासिक पार्क में कच्छुओं की आवाज डाइनसौर की गुराने की आवाज है तो कच्छुओं वास्तु सास्तर के मुताबिक नाक देखिए कच्छुओं के साथ पानी बरा हुआ है और इस टब में कच्छुओं का बच्च्छा है या कच्छुओं समझ दीजिए तो चलिए इसको हम निकालने की त्यारी करते हैं और आपको दिखाने कोशिद करता हूं तो चलिए पानी में है फिलाल इसको मैं खोज रहा ह देखिए एक कच्छुओं है जो इस घर में पाला जाता है कि इससे घर में पालने से सुनरता बढ़ जाता है और तरह तरह का लश्मी का भी परकत होता है तो पता नहीं जो भी हो लेकिन हम चलिए दिखिए इसका अभी फिलाल ये खुपड़ी अपना अंदर कर लिया हुए जो आप देख सकते हैं और यह बहुत बढ़ियां है घर में कम से कम सुझा दिन से रखें आप लोग चो मेना से छे मैना होगे जोड़ के रखें इसी टब में रखते हैं छोड़ देता है तो लोग पूल यह मतलब चारो तरफ घर में घुंगुं के रहता है खाना पीना में माटी ओगे रखा लिए जब यह देखिये चारो तरफ बूलते रहता है तो इसका भी नजारा दिखाएंगे फिल इसका मूग नियुक्त कर दो करें तो इसका गर्दन हम इवर उंली डालेंब में तो तो इसका गर्दन हुआ इसका निकाल रहे देखिए वह तो कट लगतो हुआ कि मुझे दखना फिर दिया था कि अपड़ी कर रहा तूं कि इसका पैड़ देखो किस तरह निकालता है इस पर कैमेरा जूं करो इस अपमेरा तान इस पर देखो कि अपमेरा था खाते हैं कि मुझे नठ आराओ आपर आपर कि और सिंदो मैं जयाओ पिलाइग भाट जैसी तेते हैं वो चालो जो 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 जो